दोस्तों क्या आपको मालूम है कि आपके सौंग या इनवाइट इस्टार मेकर पर जल्दी ट्रेंड्स क्यों नहीं करते हैं? तो चलिए आज के वीडियो में हम आपको कुछ टिप्स और ट्रिक्स देंगे जिससे आपके हर सॉंग और इन्वाइट जल्दी से जल्दी ट्रिंड्स करेंगे इसका सबसे पहला कारण है दोस्तो आप सॉंग को प्रैक्टिस नहीं करते हैं और जैसे तैसे गाके इन्वाइट कर देते हैं तो लोग उसे सोनना पसंद नहीं करते हैं और ऐसे में आपके सॉंग ट्रेंड्स नहीं करते हैं तो कोशिश करेगा जो भी सॉंग आप गाते हैं तो उसे ओरिजिनल सिंगर जो गाये हैं उसके साथ प्रैक्टिस करिए और star maker पर जादे से जादे retake लिजिए, बार-बार practice करिए जब आपको लगे मैंने अच्छे से गा लिया है तब जाके उसे invite कर दीजिए या open public कर दीजिएगा इसके बाद दोस्तों नमबर आता है song का selection आपको जो मन होता है, जो भी track, जो भी song select कर लेते हैं, वो song trends नहीं करता है तो आपको ये देखना है कि star maker पर इस टाइम में कौन सा track और song trends कर रहा है इसके लिए आपको यहाँ पर जाना है फिर आपको यहाँ पर trending song और trending track मिल जाएंगे इसमें से आपको select करना है जो भी song पर आपको जादे पकर है उसको practice करके ऐसे song को invite करेगा तो जल्दी ही जल्दी trends करेगा एक और चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि आप जो भी song गाते हैं तो उसका sound की quality अच्छा होना चाहिए माइक एक अच्छा सा रखेगा और उसको settings प्रोपर करिएगा इस पर मैंने अलग से वीडियो बनाया है कि star maker के song को full HD में कैसे record करना है वहाँ से आप जाके देख सकते हैं तो ऐसे song को लोग जादे से जादे सुनना पसंद करते हैं दोस्तो आप देखते होंगे star maker पर जो भी song trends करते हैं उसका दो डिजन होता है वह song short version में होता है और video में होता है तो आप भी कोशिश करिएगा जो भी आप songs गाते हैं तो उसे एगा ंव फोपर उससे जादे लोग सुनते हैं और जतना जादे उस पर click होता है तो वह जादे trends करता है दोस्तो आप जो भी सौंग आते हैं तो पब्लिक करते ही खुद उस पे लाइक कर देते हैं तो ऐसे लाइक्स को इन्वैलिड क्लिक्स माना जाता है तो आपको ये करना है कि आप जो भी सौंग पब्लिक करते हैं तो उसके आठ दस likes आ जाए तब जाके आप खुद से likes करिएगा तो इसको valid माना जाता है तो likes, comment और play जितना जादे बढ़ेगा उतना जादे trends होता है तो इसके लिए आपको क्या करना है यहाँ पर जादे से जादे groups जोईन करना है उसमें share करना है आपका song दोस्तों को share करना है, whatsapp पे share करना है और facebook पर आपको बहुत सारे star maker के groups मिल जाएंगे उसमें सब में share करिए तो ऐसे में क्या होगा जादे से जादे आपके song पे hit यानि कि click होगा तो वो जादे से जादे trends करता है दोस्तों आप जो भी song आते हैं उस पे दो चार चीज hashtag में mention करिएगा जैसे के hashtag star maker hashtag जो भी है hashtag trending hashtag trending now ये चीज दो चार चीज mention जरूर करिएगा ऐसे hashtag को star maker जादे promote करता है I hope दोस्तों मैंने आपको जो भी tips और tricks दिया है आप एक बार उसे apply करिए और आपके हर collab trending जरूर करेगा star maker से related बहुत सारे वीडियो बनाए है जिसका link आपको description में मिल जाएगा या आप हमारे channel star maker के playlist में visit कर सकते हैं तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में